हे गाइस, होप कि आप सभी लोग ठीक होंगे, सुरक्षित होंगे, सेफ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे। मैं हूं आपका एजुकेटर मिस्टर Virendra Singh और आप जुड़े हुए हैं इस पर्टिकुलरली यूट्यूब चैनल के साथ। आज हम जिस वीडियो पे बात करने वाले हैं, जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं, वो है what documents are essential for filling the CSIR application forms. CSIR application form को फिलअप करने के लिए वो क्या डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो जरूरी हैं, चर्चा किया जाए। चलिए, बहुत बेसिक सा चीज है, अगर बात करें तो दैट इज फर्स्ट वन जो है आपको द एसेंशियल डॉक्यूमेंट्स जो कि चाहिए, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हो सकते हैं उन्हीं के ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं। फर्स्ट डॉक्यूमेंट्स जो है वो है आपका पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ। लगभग लगभग पासपोर्ट साइज का जो फोटोग्राफ होता है 200 केबी से कम हो। इसके एक डायमेंशंस भी आते हैं जेपीजी फॉर्मेट में, ये आपको एक चाहिए फॉर्मेट के तौर पे। साथ में जो है एक इंपॉर्टेंट चीज, marksheet of qualifying degree. आप बीएससी, एमएससी या किस इंटीग्रेटेड बीएसएमएस, बीटेक, जिस भी डिग्री पे अप्लाई कर रहे हैं उसकी एक मार्कशीट आपको चाहिए वो। इसके अलावा जो है क्या कंडीशंस बनता है, कैटेगरी सर्टिफिकेट चाहिए। कैटेगरी सर्टिफिकेट जो अगर कैटेगरी से अप्लाई कर रहे हैं, एससी एसटी है, ओबीसी है, तो कैटेगरी सर्टिफिकेट भी आपको मिले चाहिए अप्लाई करने के लिए। नेक्स्ट जो है वो है पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट। अगर आप पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में अप्लाई कर रहे हैं तो, नहीं कर रहे हैं तो इन दोनों की जरूरत नहीं है। ये जो ये सर्टिफिकेट वाला कहानी है, ये कंडीशंस कह सकते हैं कि इसेंशियल नहीं है, ये उनके लिए है जो लोग इस कैटेगरी से अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। नाउ इसके बाद बात करने की कोशिश करें तो वो है आधार कार्ड या एक कोई भी वैलिड आईडी कार्ड जो कि रिकॉग्निशन कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज से, या कह सकते हैं कि वोटर आईडी कार्ड है, या कोई भी आईडी कार्ड अगर किसी कॉलेज ने इश्यू किया है तो वो भी आपको चाहिए। इसके अलावा भी कुछ बेसिक चीजें होती हैं, but most of the cases में ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो आपको जब अगर ऑनलाइन आप CSIR application form fill करेंगे तो ये मिल सकता है, ये आपको भर मतलब अपने पास रख के ही भरना पड़ेगा, तभी आप एप्लीकेशन फॉर्म जो है बिना रुके टुके जो है वो भर पाएंगे। सवाल ये भी आता है कि एप्लीकेशन फॉर्म तो भर ही लगे, नोटिफिकेशंस एंड ऑल, ये सब मुद्दे जो है इस पे भी बात करने के आ सकते हैं, बट फिलहाल के लिए जब भी एप्लीकेशन फॉर्म आएगा CSIR का, आप तभी ये भर पाएंगे। ऐसा नहीं कि कब हमेशा अवेलेबल है, you know very well that कि जब भी CSIR application form आएगा तब इन चीजों की जरूरत पड़ेगी और इनको यूज करते हुए आप CSIR application को फिल कर सकते हैं और फिर CSIR examinations को दे सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and all the best.